एमआर स्कूल के जो डायरेक्टर हैं श्री सुधीर कुमार यादव जी सर से भी हम कुछ बातचीत कर लेते हैं, क्योंकि सारा जो स्कूल का जो मॉनिटरिंग है सर ही देखते हैं। सर, एमआर स्कूल नया ओपनिंग हुआ है, आ, क्या कुछ इसमें व्यवस्थाएं रहेंगी आगामी? क्योंकि सर का तो कहना है कि हम लोग दो महीने में ही सारे व्यवस्थाओं को यहाँ पे रखेंगे और सीबीएसई से भी मान्यता दिलवाने का हम लोग काम कर रहे हैं।
बिल्कुल सर का कहना सही था और हम इस संदर्भ में एक एक से दो महीने के अंदर में सब कुछ कर लिया जाएगा।
अच्छा सर, अभी स्कूल में जिस तरीके से एक महीने में ही आ, करीब एक आध सौ स्टूडेंट इसमें आ गए हैं, तो कहीं ना कहीं से प्लस में चल रहा है, क्योंकि धीरे धीरे जो इंटीरियर इलाका है भगवानपुर का, और भगवानपुर में एमआर स्कूल मेन फ्रंट पे जो है ओवरब्रिज के जस्ट अपोजिट जो है खुला है। आगामी क्या कुछ प्लान है, क्या क्या व्यवस्थाएं रहेंगी स्कूल में?
भगवानपुर में पठन पाठन के लिए बच्चों को दूर जाना पड़ता था, सराय हाजीपुर जाना पड़ता था, इसीलिए हमने सोचा कि क्यों न ग्रामीण इलाके में ही एक अच्छा शैक्षणिक माहौल दिया जाए। इसी सोच के अंतर्गत हमने अपने पिताजी के नाम पर इस विद्यालय का निर्माण कराया। हमारे यहाँ आधुनिक शिक्षा के ध्यान में रखते हुए सभी तरह की व्यवस्थाएं को उपलब्ध कराया गया है। उम्मीद करते हैं कि हमारे विद्यालय से बच्चे अच्छे और कुशल निकलेंगे। पहली बात कि सीबीएसई करिकुलम के आधार पर ही हमने इस भवन का निर्माण कराया है, ताकि हमें सीबीएसई एफिलिएशन लेने में किसी भी तरह की कोई परेशानी ना हो। अभी हमारे यहाँ एडमिशन फ्री की व्यवस्था है और एक महीना फ्री डेमो क्लास की व्यवस्था है और भगवानपुर के लोगों से बहुत बड़ा <clears throat> उम्मीद है और इस उम्मीद पर वो लोग खड़े उतरेंगे।
हुए हैं भगवानपुर ओवर ब्रिज के पास और आप देख सकते हैं कि MR PUBLIC SCHOOL जो है नया यहाँ पे खुला है और इसका हाल ही में ओपनिंग हुआ है। अभी आ, संजीव सर हमारे साथ जुड़ने वाले हैं। नया ही स्कूल खुला है और सारे व्यवस्थाएं इसमें धीरे-धीरे इंतजाम किए जा रहे हैं। सर से जानने की कोशिश करेंगे कि आखिर ये स्कूल में जो बच्चे यहाँ पे पढ़ने आएंगे उनके लिए क्या कुछ व्यवस्थाएं रहेंगी, और साथ ही चूँकि अभी स्कूल नया है, ऐसे में नामांकन के लिए जो लोग आएंगे, जो गार्जियंस आएंगे, उनके लिए क्या कुछ ये फैसिलिटी देंगे। आ, सबसे पहले तो Nation Tv Bihar पे बहुत बहुत स्वागत है सर आपका।
जी, आपका भी धन्यवाद सर।
अच्छा, जिस तरीके से एमआर स्कूल का आपने ओपनिंग किया है, इसमें क्या कुछ facility's हैं स्टूडेंट्स के लिए? क्योंकि जिस तरीके से टीआरपी बटोरे जाते हैं स्कूल अलग-अलग facility's दे के आ, पैसे भी ज़्यादा लेते हैं, हमेशा स्कूल पे आरोप भी लगता रहता है, तो आपके स्कूल में क्या कुछ व्यवस्थाएं हैं जिससे यहाँ पर अट्रैक्टिव बच्चे हों और पढ़ाई का संसाधन बेहतर हो?
सर, हमारे यहाँ ग्रामीण क्षेत्र में खोलने का उद्देश्य है कि ज़्यादा से ज़्यादा बच्चे को हम शिक्षित कर पाएँ। दूसरा कि हमारा आप नज़र उठा करके देखेंगे तो बहुत बड़े आदमी के बच्चे बड़े बड़े स्कूल में पढ़ लिया करते हैं। और हम चाहते हैं कि ग्रामीण क्षेत्र में वह संसाधन उपलब्ध कराएँ जो यहाँ के लोग शहर में अपने बच्चों को नहीं पढ़ा पाते हैं या नहीं भेज पाते हैं। आर्थिक परेशानी या परिस्थिति बस ऐसा नहीं कर पाते हैं। हम चाह रहे हैं कि हमारे विद्यालय में वैसे बच्चे जिनका दूर दूर तक कहीं शहर से कोई संबंध नहीं है तो पूरे शहरी वातावरण में जो आज के डिमांड है, जो हमारे बच्चे उसको फुलफिल करें। जैसे <clears throat> आप देखते होंगे, कंप्यूटर के क्षेत्र में ग्रामीण क्षेत्र के बच्चे पिछड़ जा रहे हैं। एकेडमी में मूल रूप से उनका इंग्लिश बहुत पुअर होता है और ग्रामीण क्षेत्र से होने के कारण अच्छे मेरिट होने के बावजूद भी लिटरेचर में उनका इंग्लिश पुअर होने के वजह से उनका अच्छे अच्छे कंपटीशन में सिलेक्शन नहीं हो पाता है। तो हम चाहते हैं कि हमारे विद्यालय में वैसे वंचित बच्चे जो आर्थिक, सामाजिक और मामले में जो पीछे वर्ग के लोग हैं, वैसे विद्यार्थी को हम प्रोत्साहित करें और विद्यालय उसे ज़्यादा से ज़्यादा सहयोग करने के लिए तत्पर है।
चलिए आपसे और बातचीत करेंगे। आ जाइए सर, जिस तरीके से MR PUBLIC SCHOOL भगवानपुर में खुले हैं तो कहीं ना कहीं से आकर्षण का केंद्र भी बना हुआ है। आप देख सकते हैं कि सामने ओवर ब्रिज है और इससे लोग डायरेक्ट में इस स्कूल को देख सकते हैं। स्पेस भी बहुत ज़्यादा है, चारों ओर से जो है इनका अपना ज़मीन है और कहीं से भी संसाधन की कोई कमी नहीं है। लेकिन जो ये फ्लैट बना है ये अभी नया ही है और इसमें व्यवस्थाओं को जो है अंतिम रूप दिया जा रहा है। ये आप देख सकते हैं कि कितना बड़ा सा जो हॉल है इसको बनाया गया है, इसमें स्टूडेंट पढ़ेंगे और यहाँ पे डिजिटल बोर्ड भी लगने वाला है। और सर चाह रहे हैं कि ये स्कूल को भगवानपुर का टॉप स्कूल बनाया जाए, उसके लिए ये व्यवस्थाएँ भी कर रहे हैं। आप देख सकते हैं कि ऑफिस भी सर का है, कितना सुसज्जित रूप से है बनाया गया है भगवानपुर में। और कहीं ना कहीं से सर का ये सोच है कि भगवानपुर का टॉप स्कूल बनाने के साथ साथ यहाँ पे जो बच्चे पढ़ने आए उनको कम संस-, अ, पैसे में ज़्यादा संसाधन दिया जाएगा, ज़्यादा व्यवस्थाएँ उनको दिए जाएंगे ताकि बच्चों को पढ़ने में कोई परेशानी नहीं हो। और गार्जियन यहाँ पे अगर पढ़ते हैं तो उनको, गार्जियन के बच्चे जब यहाँ पे पढ़ेंगे तो उनको कहीं भी किसी भी तरह की कोई समस्याओं का सामना न करना पड़े। सर, नामांकन अभी यहाँ पर कितने बच्चे करा चुके हैं?
Near about hundred student admitted हैं और हम लोग चाहते हैं कि एडमिशन फ़ी निःशुल्क है और किसी प्रकार का कोई चार्जेज नहीं लगा, लग रहा है। अभी हमारे यहाँ फरवरी और मार्च निःशुल्क पढ़ाई हो रही है। हम यहाँ तक कि बच्चों को कैरी जो कर रहे हैं उसका भी कोई चार्जेज नहीं ले रहे हैं।
अप्रैल से सेशन शुरू होगा और इस
क्या कुछ उम्मीद लग रहा है सर कि जिस तरीके से यहाँ पर स्टूडेंट इतने कम दिनों में हंड्रेड तक का जो है अप्रॉक्स जो है क्रॉस कर चुके हैं, तो साल भर में हमको लगता है कि एक हज़ार प्लस ही रहेगा स्टूडेंट।
देखिए सर, अभी जो बहुत सारे विद्यालय गार्जियन और बच्चे को ठगने का काम कर रहे हैं, उस कारण से हम आए हैं नए यहाँ पे, हमारे ऊपर भी लोगों को विश्वास एक बार नहीं हो पा रहा है। उनको लग रहा है कि कोई ना कोई सर का उद्देश्य होगा, लेकिन वैसा कोई हमारा उद्देश्य नहीं है। उद्देश्य हमारा मूल रूप से मानवता से जुड़ा हुआ है। यहाँ हाँ, हमारे सर हैं सुधीर सर, डायरेक्टर हैं, और सुधीर सर का अथक प्रयास है दिन रात एक करके इन्होंने इन्होंने आज तक ए, कभी टाइम नहीं देखा और सतत परिश्रम करते रहें। और हम लोगों का उद्देश्य है कि हम अपने यहाँ जो भी एडमिटेड बच्चे हैं, हर एक बच्चे का विस्तार से ए, उसका जानकारी लें और उसके बाद उस पर हम काम करें। तो हम लोग अभी बच्चों के पढ़ने का काम कर रहे हैं, फिर उस पर हम काम करेंगे।
अच्छा, आपने कहा है कि आ, हम लोग इसको सीबीएसई से भी मान्यता दिलवाएंगे, तो उसके लिए आपकी कितनी तैयारियां जो है ठोस है?
ये हमारे यहाँ जो अभी भारत सरकार की सीबीएसई का करिकुलम है, क्राइटेरिया है, उसको हम फुलफिल कर रहे हैं। उतना मेरे पास ज़मीन उपलब्ध है, हम उसी हिसाब से भवन का भी निर्माण किए हैं जो उनका क्राइटेरिया है, तो उसके हिसाब से साइज़ वगैरह भी रखे हैं, सुरक्षा का मापदंड को भी अपनाए हैं। बच्चों को समुचित विकास हो इसके लिए पठन पाठन, प्लेग्राउंड और लैट्रिन टॉयलेट वगैरह सारा समुचित जगह पे हो, उस पर प्रॉपर काम किए हैं।
अच्छा, आमतौर पे देखा जाता है, एक कहावत भी है, उसको सब लोग हंसी में उसको ले लेते हैं कि प्राइवेट स्कूल में बच्चों को कूटा जाता है और गार्जियंस को लूटा जाता है, तो इन सब चीज़ों से कैसे मतलब अलग हो पाएंगे, आपका स्कूल कितना डेवलप कर पाएगा?
आप जो इस बात को कह रहे हैं इसमें कहीं से सच्चाई तो है ही, लेकिन हम अपने कथनी और करनी में अंतर नहीं करना चाहते हैं। हम आपसे जो कह रहे हैं वही करेंगे। और सर, संस्थान जो होती है वह लॉन्ग टाइम के लिए होती है। आज अगर हम किसी भी पेरेंट्स को लूट लेंगे या बच्चों के साथ ए, हमारा अच्छा तालमेल नहीं होगा, दोस्ताना व्यवहार नहीं होगा, अपनत्व नहीं होगा, तो हमसे उसका लगाव नहीं होगा। तो इस कारण से हम चाहते हैं कि कोई भी गार्जियन अगर संतुष्ट हो जाते हैं, उन्हीं की संतुष्टि हमारा प्राथमिकता है।
बच्चों से क्या कुछ आगाह करना चाहेंगे जिस तरीके से, और खासकर गार्जियन से, क्योंकि जिस तरीके से अभी नामांकन का प्रोसेस जो है सारे स्कूल में जो है चल रहे हैं, तो उन लोगों को क्या भगवानपुर के आसपास के जितने लोग हैं और खासकर हाजीपुर के लोग हैं, तो हाजीपुर के लोग तो अभी यहाँ नामांकन कराना संभव नहीं है, लेकिन जो भगवानपुर के जो एरिया के लोग हैं उनसे क्या कुछ आप अपील करना चाहेंगे अपने स्कूल के नामांकन के लिए?
सर, ऐसा है कि विद्यालय का सेशन होता है एक साल का। एक साल में बच्चे का सतत परिश्रम, गुरुजनों का मार्गदर्शन, वह बच्चों में निखार लाता है उस क्लास के लिए। दूसरी चीज़ क्या है कि हम अपने बच्चे को चाहेंगे कि वह मैक्सिमम बच्चा उस समय का सदुपयोग करे। दूसरी चीज़ कि गार्जियन ठगे नहीं जाए, बहुत ठगा चुके हैं, अब ठगे नहीं जाएं। और बीच बीच हम गार्जियन से सदैव संपर्क में रहते हैं और हमारा जो कांटेक्ट नंबर है ट्वेंटी फोर आवर यह चालू रहता है। जब वह किसी भी बात पे अपना सुझाव देना चाहें वह स्वीकार्य है। हम प्रतिदिन उनका सुझाव को नोट करते हैं और उस आधार पर भी अपने टीम में जो हमारा टीम वर्क होता है, हमारी टीम के द्वारा जो किया जाता है, आपस में विचार करके उस पर कार्य करते हैं।
शुक्रिया Sanjay Kumar Gupta sir, exclusive nation TV Bihar पर जुड़ गए थे। एमआर स्कूल में अगर नामांकन कराना हो तो यहाँ पे एक अपॉर्चुनिटी है गार्जियंस के लिए, क्योंकि आज अगर नामांकन कराते हैं तो तमाम फैसिलिटी जो है आगामी दो महीने में यहाँ पे होंगे, क्योंकि सर का कहना है। हालांकि स्कूल अभी नया ही खुला है और पूरे भगवानपुर का जो एरिया है वहाँ चर्चा का विषय बना हुआ है, क्योंकि एमआर स्कूल में मात्र एक महीने में ही सैकड़ों की संख्या में स्टूडेंट जो है नामांकन करा चुके हैं। अपने परिवार को लेके जो है यहाँ पे लोग आ रहे हैं। बहुत बच्चे भी एक दूसरे को बता रहे हैं कि भाई एमआर स्कूल में नामांकन कराने से बहुत ज़्यादा बेनिफिट है। अब देखना है कि स्कूल में क्या कुछ संसाधन होते हैं आगामी, चूँकि सर का तो प्लान है कि इसको जो है सीबीएसई तक का जो है ले जाना है और तमाम फैसिलिटी से अवगत कराना है। कैमरा पर्सन अमित के लिए Nation Tv Bihar से मैं प्रिंस।